को स inhibition कैसे हैं अच्छ यह हैं के तक्स क्टिक इस जिए हम पर कारूरा एककर रह से पहले अपने निक्सी किया पर संको डिसक्रस किया है स्टार्ट करने से पहले आप सबको बहुत बहुत वहारे को कि 24 अक्तूबर को जो आपका पाकिस्तान ने इंडिये के साथ किया है वह ऐसा कुछ कर दिया है जिसकी नाम दौा कर सकते थे ना हमारे खाब ख्यालात में ऐसी बात थी माशाला जी आगे कि मैं अच्छी उम्मीद करते हैं कि पाकिस्तान वर्ल्ड कप भी जीते हैं उससे के लावा अगर आपको कोई क्वेश्चन है जभी तक हमने टॉपिक्स क में और मेरे चैनल के अबाउट वाले कॉलम में भी जाकर आप मेरा इंस्ट्रग्राम अकाउंट और फेस्बॉक प्रोफाइल कर सकते हैं तो आपको जो भी कंफूजन होगी मैं उसको अड्रेस करते हूं का इसके लावा दूसरी बात यह के थोड़ा सा गैप आगिया लेक् लेकिन आप परिशान ना हूं अपना जो टार्गिट है टेक्स को गवर करने का 15 जनवरी 2022 उसका मीट करेंगे और पूरा कोर्स में डिटेल डिसक्रस करूंगा आप इस बात के जैसे परिशान ना हूं कि कोस्ट कंप्लीट नहीं होगा और हम इन डिटेल डिसक्रस करेंगे को जिस तरह कि अभी तक हम डिसकर्ष करते आ रहे हैं तो अगर आप को इस आता है आपको परशानी होती है तो आप फ्री होकि मुझे से डिसक्रस कर रखते हैं हम उसको अड्रेस करेंगे ठीक है जी हम सबसे पहले स्टार्ट करने लगे हैं टेक्सेबल इंकम अगर आप आपली इन्कम क्या होती है जी पहले पता हूं मुझे कि इंकम क्या होती है इंकम जो आपका एक नॉर्मल meaning है जो एक general meaning है income का आपका income tax ordinance भी उसको क्या करता है define करता जी आपका page number है book 45 छीक है जिसमें हम डिसकास करें income वह कह रहे हैं कि income में वर्ड लिखा है includes एक तो है general definition of income income क्या है अगर हम आप इसको गर हम मैं आपको बता हूं पर हम सब्सक्राइब तो इनकम यह है कि अगर आप कोई से प्रोइड कर रहे हैं कोई आप बिजनेस कर रहे हैं अगर आपके जो कॉस्त दो कि इन्वेस्मेंट की जब आपने उसको सेल किया है तो उससे ज़्याद है से प्राइस जो इसमें डिफरांस होगा गेन होगा वह आपकी इंकम है अगर आप बिजनेस कर रहे हैं तो इसको कोई भी चीज आपको सेल करते हैं तो कॉस्ट और प्रस में डिफरांस होता है आपको जो गेन होता है वह आपकी क्या होती होती है इंकम होती है इसमेरली एकर आप जॉब करते हैं तो जो आपको सेलरी में लोगी होती है उसके उपर तो वो सेलरी आपके क्या इंकम है ठीक है हम यहाँ पर पड़ भी लेते हैं यहाँ पर देखते हैं कि यह आपी जो डेफिनेशन है जो आपकी टर्म में उसको भी इंकलिवड करती है उसके लाव यह चीज़ें भी कुछ लिखी नहीं है इसमें कुछ आपको समझ आएंगी चुछ नहीं आएंगी समझ आजाएंगी और नान भी तुछ रहुड त्यूटव वयोट है इंकमताने सेलरी ठीक है जी लावरब को ट्रॉब कॉछ issues कोई सब्सकृते हैं एनियमान सभ्जेक्ट टूव कोलेक्शन और डिशे अफ प टेक्ष अंडर फाइनल टेशिट रिजी मारे चपिर फोर में इसको ढूंब भी एक्सपोर्ट सब्सक्राइब पर एक्समित कर लेते हैं तो हम क्या हूं प्रिजिक नुकर तो यह पर कहते हैं अगर आपने किसी कंपनी के शेयर पर चाहिए किया है आपको जो आपकी क्या है इंकम है और आपको पता है क्या होती है जो आपको रही होती है अगर आपकी इंकम करेगी अगर आपने डिया वह तो उस पर प्रॉफिट मिलेगा वह क्या है इंकम की डेफिनिशन में फॉल करता है अब टेक्स क्या है जी टेक्स वह यह आप इंकम को फाइफ हेड्स में क्रासिफाय कर दिया वह कहते हैं यह अपने समय लिए अब आपने जो इंकम है उसको इंकम को इन में किसी एक में क्या करना क्लासिफाय करना इल सबसे पहले कहते हैं आपकी इंकम एक कि अगर आप कोई जॉब करते हैं तो उसे इंप्लॉयमेंट से आपको जो भी बैनिफिट मिल रहा है आपके इंप्लॉयर की तरफ से वह आपको के नेट कैश भी हो सकते हैं आपको गाड़ी मिली होती है आपको मेडिकल अलॉंस मिला होता है आपको इसके लावा अक्कमूडे जी आपको इसे मिलेंगे रिवाड मिलेगा इदर कैश और इनकाइंट अब दोनों में जिस भी शेप में आपको रिवाड मिल रहा है इम्प्लॉयर से वह सारा आपको किस में कवर होगा इंकम फ्रॉम सेल्टी में कवर होग ठीक है हमने इस चैफ्टर को डिटेर में डिसकस करने हैं तो क्या क्या होता है क्या कर नहीं होता हम आप डिसक्रस कर लेंगे यहां पर आपको क्या दे रहे हैं एक जैनरल आइडिया दे रहे हैं दूसरा आपके पास है इंकम फ्रॉम अब इनकम फॉर्म बिसनेस क्या होती है आप को बतते हैं कि आप उसके पर चैस्ट करते हैं आप इस पर इंदर रहे होते हैं आप किस तरफ प्रफिट पांच हजार अब इसमें से लेस करते हैं एक्सपैंसे जितने जापके एक्सपैंसे जो जो आता है आ जाता है प्रॉफिट इस प्रॉफिट को हम कहते हैं इंकम प्रॉप बिजनेस अब कि समझेज आ बिजिनेस कंपनी भी हो सकती है घाप पाट्रेटर भी भी हो सकती है तो टेक्स प्र परपेज्च के लिए हम सोल ट्रेटर को क्या कहते है और पाट्रेशी को क्या कहते हैं यो फिक शरक तो आहिंट का आधिकर फ्राप्रापटी कि अचा यह अच्छिए प्राप्टि इंक्वर्ण अब प्रापडी क्या है कि अगर आप ने लैंड एंड बिडिडिंग देखें आपके प्रापड़ी दो होती है उससे आप किस तरह की इंक्म किस तरह आपान कर सकते हैं एक तरह आपका से कर दें सेल कर दें आपकी कॉस्ट और सेल कर जिस तरह के मैंने सेल किया है एक बिडिंग 25 लाग की मकान ठीक है ना और मैंने परचेस किया था 18 लाग का मुझे यहां पर क्या आगया साथ लाग कर गेना आगया यह जो मेरी क्या प्रॉपटी से इंकाम आ रही है ना लेकिन यह जिए तो सेल और परचेस से प्रॉपटी में कौन काम आती है वह बदे दियता हूं है मेरी ऑव्टे दियुदे स्टेश्ट करनी है किस तरह कंप्यूट करनी है किस तरह करनी है उसकी उपर मारा पूटा चैप्टर है हम डिसकर्स करेंगे ठीक है ना जी हमसे बतार होगे आपके आपकी होती है है और तो अगर आप schw annam लिबेन अगर निए करें कहां पर आगा को अगर को आता निए इक बात यह अगर आप ने दारूं आप अगर आपने बात आप अग– मैं पीन डॉस्त फॉर में इसमें फॉल करती है कि अगर आपने किसी कंपनी एंपले कंपनी इसके शेयरज अगर आप करते हैं किसमें टेक्स होगा वहां का from ici इण क collection होगी एक होती है आपकी पूंटे करते हैं तो यह पी आपके चुछ selbst करें का किसमे फॉल करेगा आपका ऑप कसके लाब आप कुछ वैसे पस कि लिए आपकी कार फश्राइब लेकिन कुछ ऐसी है जो उन्होंने क्लासिफाय कि हैं कि अगर आपका जूलरी पड़ी ती गोल्ड पड़ा था आपने गोल्ड बेचा है तो रेकुलर जूस के लिए नॉर्मल जूस के लिए लेकिन क्योंकि उसकी अमाउंट ज्याद है तो उस पर जो गेन आएगा तो वह आपकी क्या होगा इसके लावा और भी कुछ चीज़ें इसमें फॉल करती है फॉल करती है ठीक है वह हम डिसकास करेंगे चैप्टर में जाकर क् आपका इंकम केपिटल इपॉल करेंगे चीदि यह आपकी अपकी थीजी प्राइब करते हैं लॉप कहता है कि ऐसी इंकम हर वह इंकम जो इन इन चारों में फॉल नहीं कर रही है जैसे कि अगर मैं कहूं कि मेरा प्राइस बॉंड निकलाता है अब प्राइस बॉंड मेरा इनाम निकला ब्रबी कर रहे नहीं जी लेडिया नहीं जी नहीं जी नगाल में फॉर्ण फॉरॉपर्टी नहीं जी क्नि doty नहीं एफ प्राइस आ लोस आएगा और प्रसूर निकला है तो मतलब क्या प्राइज बॉंड निकलेगा जो मुझे प्राइज मिलेगी मिलेगा वह क्या है मेरा अच्छा जी अब दिसकास करते हैं आप जो बैंक में डिपॉजट कराते हैं ठीक है उस प्राफिट मिलते हैं अपर चीए प्रॉफिट उन देपॉजट है या आपकी सेलरी नहीं जी इनका में नहीं जी बिदेनेस नहीं नहीं इनका रहा हो जाएगा जी अधर्स सोब्सक्राइगा अगर आपको डिवीडेंट मिला है रिटार्म में पता है पड़ा होगा आपने डिवीडेंट में पता होगा आपने बता देता हूं इस फिस नहीं करती है अब जो डिवीडेंट इसेलरी भी नहीं करती है तोह पर अपाइब करता इनको भीकर्विजनेस प्रॉपर्टी नहीं गया अब रोयलेटी क्या है अगर्मेक ब्रैंड है अगर वो किसी नाम का नाम्यम देते हैं तो उसे इक पर से लिते अपने ब्रांड का नाम जूस करने के लिए देने के लिए तो जो एक पसंटेज है जो मंतली मिल रही करदें को बदरस हैं फाइड फोने इंकम कर दिया तो ठाइड़ करें इक आपड़ सेलरी हो आपक्लेड है इसप्र प्रापटी yes ने यह फ़ॉम अदर सोर्सेज होगी जो भी इनकम करेगी तीकत करने करने के लिए टेक्स लिलिट करने के लिए अए अज हनि मुझ Trustees करने के लिए चाहि से इंकम क्या होती है दो तक है US like अब नेक।स शीखना है वह हमने सीखना है टोर्टल इंकम क्या हो टीए कि अ used क्या होती है कि अभी सीख लेते हैं कि इस में कर लेता हूं एक परसा ने उसकी इंगा फ्रॉम सेलरी यह पांच लाग तीक जना इंगा बिजनेस है चार लाग पचास दार अगर मैं सारी इंकम को साम कर दूं सारी इंकम को जो मुझे मिली है उसको मैं क्या करूंगा तो टोडल इंकम क्या है मतलब यह समर्य का क прошर लेकिन हमें तो अपने स्कोप के मुटाब क्या है वह मतलब होगते हैं मतलब यह हुआ इंकम और टैक्सिशवल इंकम में फार्क होता है तो हम चीखते हैं हमने हमारा और चेख्स लाइकम करनी है कि अप्ला करेड़ करें किया करें इक्स ल्याबिलिट्टी sun तक हमने सखें। अब इस मेंगें क्या पॉचओंगा एक्सिंपलण पर पॉचूँँगाु अब क्या होना है अब यहां पर हम एक चीज़ पढ़ते हैं एक्जैम्ट इंकम मगर्ब की जान हो रही है तो दो मिट की में ब्रेक कर लेता हूं उसे बाद हम बगार डिसकास करते हैं इंशालों